Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम democratic government के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट टॉपिक है आपका इस chapter का, इसे अच्छे से समझिएगा। democratic government, अभी तक हमने गवर्नमेंट के बारे में क्या देखा है, गवर्नमेंट क्या काम करती है, लॉज बनाती है, किस तरह की गवर्नमेंट होती है, कैसे काम करती है, वो सारी चीजें, कौन कौन सी गवर्नमेंट होती है ये भी देखा। अब हमने देखा कि इंडिया में डेमोक्रेसी है, तो हम कह सकते हैं कि इंडिया में democratic government है। अब आपके मन में सवाल आया बच्चों कि democratic government क्या होती है, तो democratic government समझाता हूं। देखो कि इंडिया जो है हमारा, ठीक है, इंडिया एक डेमोक्रेसी है, ठीक है, एक इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। अब इंडिया में जो डेमोक्रेसी आई है तो इंडिया में इंडिपेंडेंस आई पहले, ठीक है, इंडिया में इंडिपेंडेंस आने के बाद मतलब जब हमें आजादी मिली, किससे? ब्रिटिश गवर्नमेंट से। ब्रिटिश गवर्नमेंट से आजादी लेने के बाद फिर हमने क्या किया, अपनी खुद की गवर्नमेंट बनाई। तो हम चाहते तो मोनार्की भी रख सकते थे, किसी एक राजा को बोलते थे कि तुम देश के राजा बन जाओ, या फिर हम किसी को डिक्टेटर बना सकते थे कि आज से हमारी कंट्री में सब इनके हिसाब से होगा। लेकिन हमने क्या अडॉप्ट किया, हमने डेमोक्रेसी को अडॉप्ट किया। मतलब हमने एक ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अडॉप्ट किया, एक ऐसा टाइप ऑफ गवर्नमेंट अडॉप्ट किया जिसमें हम लोगों को एम्पावर कर सके, लोगों को पावर दे सके। इस तरह की गवर्नमेंट को हमने क्या किया, अडॉप्ट किया। अब सवाल ये आता है कि ये जो आप देख रहे हो ना, ये मैंने बोर्ड पे बहुत आसानी से लिख दिया, इंडिया और डेमोक्रेसी और इंडिपेंडेंस, लेकिन इन सारी चीजों के पीछे there was a long struggle, ठीक है, ठीक है, वो एक लंबा एक लंबा संघर्ष करा हमारे लोगों ने, long struggle of Indian people, हमारे देश के लोगों ने काफी संघर्ष किया, काफी मशक्कत की, काफी काफी मेहनत की, तब जाके हम डेमोक्रेसी को अचीव कर पाए, इंडिपेंडेंस को अचीव कर पाए, या फिर इंडिपेंडेंस को अचीव करने के बाद डेमोक्रेसी को इंप्लीमेंट कर पाए हमारे देश में, ठीक है। अब क्या होता है डेमोक्रेसी का बेसिक आइडिया क्या आपको पता है? The basic idea is that people rule themselves by participating in in the making of these rules. समझना, डेमोक्रेसी जो हमने हमारी कंट्री में लाए हैं, तो डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? बेसिक अगर एसेंस देखो आप, बेसिक अगर ये देखो कि डेमोक्रेसी का किसी को कुछ नहीं पता, चलो मुझे भी नहीं आपको भी, लेकिन डेमोक्रेसी क्या है उसको हम अगर सिंपल से वर्ड्स में समझें तो डेमोक्रेसी का मतलब ये हो गया कि लोग जो है ना, कि लोग डायरेक्ट पार्टिसिपेट करें, इनडायरेक्ट पार्टिसिपेट करें, लेकिन पार्टिसिपेट करें, ठीक है। लोगों का पार्टिसिपेशन ही डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी क्या है? Democracy is equal to people, ठीक है, सिटीजन, जो देश की जनता है ना, जनता ही डेमोक्रेसी है। अब यहां पे लिखा क्या है, the basic idea is that people rule themselves by participation, participating in the making of these rules. अब लोग पार्टिसिपेट कैसे करते हैं? आपने देखा कभी आपके पेरेंट्स जा रहे हैं, बोल रहे हैं कि मैं लॉ बना के आता हूं, आज आज कानून बनाने जा रहा हूं मैं। हम तो पार्टिसिपेट करते ही नहीं है, लेकिन फिर भी आप कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में लोग पार्टिसिपेट करते हैं, तो हम इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। डेमोक्रेसी जो है, हम यहाँ पे जो democratic government पढ़ रहे हैं, तो इस democratic government में हमारी जो गवर्नमेंट है वो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है। समझाता हूं देखो क्या है, ठीक है। तो हमारी गवर्नमेंट क्या है, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है। हमारी डेमोक्रेसी एक रिप्रेजेंटेटिव, डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है। जैसे क्या है, आज से 1400 साल पहले क्या हुआ करता था, एथेंस, ठीक है, यूरोप में जैसे अगर आप जाओगे तो वहां पे लोग हर इंसान जाता था डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, ठीक है, कुछ भी डिसीजन लेना है तो हर इंसान जाता था और फिर वहां पे डिसीजन लिया जाता था। तो पहले रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट हुआ करता, पहले डायरेक्ट डेमोक्रेसी हुआ करती थी, मतलब लोग डायरेक्ट पार्टिसिपेट कर रहे हैं। लेकिन आज तो हम इतने सारे करोड़ों लोग हैं, 130 करोड़ हो गए होंगे अब, और ज्यादा बढ़ ही रहे हैं, अभी मैंने बोला इतने में और जनसंख्या बढ़ गई होगी, तो इतने सारे लोग डायरेक्ट कैसे पार्टिसिपेट करेंगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो हम क्या करते हैं, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट अडॉप्ट करते हैं। यहां पे क्या होता है कि people do not participate directly but instead choose their representatives through an election process. तो लोग खुद डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, लोग क्या करते हैं, instead they choose their representatives. हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं, ठीक है, हम अपने बिहाफ पे किसी को वोट देते हैं और वो इंसान जाके फिर क्या करता है, वो इंसान जाके वहां पे आ, मतलब गवर्नमेंट बनाता है, गवर्नमेंट में हमारे लिए लॉज बनाता है। तो इस तरह से हमारी जो डेमोक्रेसी वो रिप्रेजेंटेटिव है। ध्यान रहेगा, रिप्रेजेंटेटिव मतलब हमारे द्वारा चुने गए लीडर्स जो हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो हमारे बिहाफ पे डिसीजंस लेते हैं, ठीक है। Still the definition of democratic government includes much more. लेकिन इसके अलावा भी अगर आप democratic government की जब बात करते हो तो democratic government की जो डेफिनेशन है वो और भी चीजों को इंक्लूड करती है, और भी चीजों को अपने अंदर इनकॉर्पोरेट करती है। वो क्या बातें हैं, क्या चीजें हैं, देखो तो जैसे यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी एक democratic government का, या फिर आप जब डेमोक्रेसी की बात करते हो तो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी होना चाहिए। यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी क्या होता है, इसके हिसाब से क्या होता है कि all adults in country are allowed to vote, ठीक है। इसे समझो, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी मतलब क्या है कि आपके देश में जितने भी अडल्ट हैं, ठीक है, आपके देश में जितने भी अडल्ट हैं सभी को वोटिंग राइट होना चाहिए। सभी को वोटिंग राइट मतलब सभी को वोट देने का अधिकार हो, ठीक है। आप क्या देखते हो कि आपके देश में चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे गोरा हो चाहे काला हो, ठीक है, चाहे क्या हो, पढ़ा लिखा हो चाहे अनपढ़ हो, सभी इंसान 18 साल से ऊपर जो है वो वोट देने जाते हैं। तो ये आपके देश में क्या है, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी। डेमोक्रेसी में जब आप बोल रहे हैं कि सारी चीजें क्या होना चाहिए, लोगों के द्वारा होना चाहिए, तो लोग भी तो सारे होना चाहिए, ठीक है, सभी लोगों को इंक्लूड किया जाना चाहिए। तो उसी सेंस में क्या है, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी क्या बोलता है कि सभी लोगों को इंक्लूड किया जाए, डेमोक्रेसी तभी क्या रहेगी, तभी डेमोक्रेसी की डेफिनेशन जो होगी एक कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन बनेगी। At this point of rights only we can say that democracy is a true democracy, ठीक है। डेमोक्रेसी को सही मायने में अगर डेमोक्रेसी बनाना है तो आपको ये राइट्स देना पड़ेंगे। All adults in country are allowed to vote, ठीक है, ये आपको ध्यान रहेगा यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी। अब ये देखो, ये जो इवोल्यूशन भी समझो इसका, ये इक्वल वोटिंग राइट की जो हम बात कर रहे हैं ना कि सभी अडल्ट्स को वोटिंग राइट मिल जाए, ये इतना आसान नहीं रहा है, इसमें बहुत लंबा स्ट्रगल रहा है। और हमारे देश से पहले दूसरे यूरोपियन कंट्रीज में और लंबा स्ट्रगल रहा है। हमने तो चलो फिर भी आजादी मिलते से ये तय कर लिया था कि हम सभी को वोटिंग राइट देंगे, लेकिन कुछ देश जो आज बहुत डेवलप्ड, जैसे अमेरिका हो गया, ठीक है, फ्रांस हो गया, यूरोप के अलग अलग देश हो गए, ब्रिटेन वगैरह, इन देशों में भी इक्वल वोटिंग राइट नहीं था एक लंबे समय तक।
देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था 1914 से 18 तक, ध्यान रखना, कहानी सुनो, ठीक है। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के पहले जैसे अगर आप देखोगे तो एक दो ही कंट्री थे इक्के दुक्के कहीं पे, जैसे न्यूजीलैंड वगैरह, जहां पे विमेन को वोटिंग राइट था, लेकिन दूसरी जगह क्या था, विमेन को वोटिंग राइट नहीं था। मेन में भी अगर बात की जाए तो जो प्रॉपर्टीड मैन होते थे, जिन मैन के पास में क्या होती थी, संपत्ति होती थी ना, उन्हीं मैन को क्या था, वोटिंग राइट था पहले, ठीक। तो अब क्या बात उठने लगी, अब क्या बात होने लगी, यहाँ पे बात ये निकल के आई हमारे सामने कि भैया वोटिंग राइट अगर देना है तो वोटिंग राइट कैसे दो, वोटिंग राइट जो अगर आपको देना है किसी को तो वो सिर्फ मैन को दो, वोटिंग राइट देना है तो सिर्फ प्रॉपर्टीड मैन को दो, ये चीज गलत थी, ठीक है। तो यहाँ पे विमेन ने, नॉन प्रॉपर्टीड मैन ने, जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं थी, उन सारे लोगों ने आवाज उठाना चालू करी, ठीक। तो यहाँ पे एक स्ट्रगल है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी जो है तो वो इतना आसान नहीं रहा, यहाँ पे बहुत स्ट्रगल है, स्ट्रगल ऑफ वुमेन। महिलाओं ने क्या किया, अलग अलग पार्ट्स में पार्टिसिपेट किया मूवमेंट्स में कि हमें वोटिंग राइट मिले। तो जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की कहानी बता रहा हूं मैं आपको, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में वुमेन ने अपनी इस डिमांड को और हाईलाइट किया। तो फिर जैसे देखते हैं हम क्या कि 1920, 1928 धीरे धीरे करके यूरोप की अलग अलग कंट्रीज ने, यूएसए ने क्या किया, अपने आप अपने यहाँ की विमेन को वोटिंग राइट दिए, ठीक है। तो विमेन का एक स्ट्रगल रहा। फिर struggle of non propertied man, तो जैसे मैंने बताया कि पहले सिर्फ प्रॉपर्टी जिनके पास होती थी उन्हीं मैन के वोटिंग राइट होते थे, तो यहाँ पे वो भी स्ट्रगल हुआ। अब इंडिया में क्या कहानी रही, तो मैंने बताया कि हमने देश, देश दुनिया को देखा कि यार हम अगर, जब हमारा देश आजाद होगा हम सबको इक्वल वोटिंग राइट देंगे, ठीक है, हमने ये तय कर लिया। तो हमने जब सबको इक्वल वोटिंग राइट देने की बात करी तो इंडिया में क्या होता है, in India before independence only a small minority was allowed to vote and they therefore came together to determine the fate of the majority. Independence के पहले क्या होता था कि सभी को वोटिंग राइट नहीं था, कुछ स्पेसिफिक माइनॉरिटीज को, स्पेसिफिक माइनॉरिटी मतलब पूरी देश की जनता में से कुछ ही लोगों को वोटिंग राइट दिया जाता था। अब जब कुछ ही लोगों को वोटिंग राइट दिया जाता था तो इसके चलते क्या हो रहा है कि 10 लोग हजार लोगों का भविष्य तय कर रहे हैं, क्योंकि वो 10 लोग को वोटिंग राइट है, वो लॉज बनाएंगे, वो अपनी गवर्नमेंट बनाएंगे और वो 10 लोगों के हिसाब से फिर हजार लोगों का भविष्य तय हो जाएगा। तो हमने ये देखा, हमारे लीडर्स ने जब ये देखा तो several people including Gandhi ji were shocked at the unfairness of this practice and demanded that all adults have the right to vote, ठीक है। तो जब हमारे लीडर्स ने देखा कि यार ये तो अनफेयर है, क्यों? क्योंकि कुछ लोग सभी लोगों के लिए डिसीजन ले रहे हैं, सभी को वोटिंग राइट दो ना, जब डिसीजन सभी लोगों के लिए होगा तो वोटिंग राइट भी सभी लोगों को मिलना चाहिए। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए हमारे लीडर्स ने क्या डिमांड की, हमारे लीडर्स ने डिमांड की कि सभी को वोटिंग राइट्स दिया जाना चाहिए, ठीक है। They demanded that all adults should have right to vote. अब देखो महात्मा गांधी का ऑब्जर्वेशन यहाँ पे देखो क्या, Mahatma Gandhi on universal adult franchise क्या कहते हैं Mahatma Gandhi, writing in his journal Young India in 1931, 1931 में उन्होंने अपने एक जनरल चलता था उनका, ठीक है, एक मैगजीन टाइप से चलती थी यंग इंडिया, तो उसमें वो अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं। क्या कहते हैं, Gandhi ji said I can not possibly bear the idea that a man who has got wealth should have vote. बोलते कि एक इंसान जिसके पास सिर्फ प्रॉपर्टी है तो उसे वोट दे दो, इस आइडिया को मुझे तो मतलब ये आइडिया मुझे तो समझ नहीं आया, उनका ये कहना पड़ा, ठीक है। But that a man who has got character but no wealth और literacy should have no vote. और ये बोल रहे हैं कि एक इंसान है जिसके पास कैरेक्टर है, जिसके पास में मॉरल वैल्यूज है, जिसके पास में प्रिंसिपल्स हैं, जो क्या बोलते हैं ना, एक अच्छा इंसान है लेकिन उसके पास पैसा नहीं है, उसके पास लिटरेसी नहीं है, तो उसे वोटिंग राइट मत दो। ये कहां तक जस्टिफाइड है, महात्मा गांधी बोलते हैं। और that man who works honestly by the sweat of his brow day in and day out should have, uh, should not vote, should not have the vote for the crime of being a poor man, ठीक है। तो ये बोलते हैं कि एक इंसान जो इतनी मेहनत कर रहा है, ईमानदारी से काम कर रहा है, दिन रात काम कर रहा है, उस इंसान को आप वोटिंग राइट नहीं दे रहे हो, क्यों? क्योंकि उसके पास पैसा नहीं है। तो ये गलत है, ठीक है। इस चीज के अगेंस्ट में महात्मा गांधी ने आवाज उठाई। महात्मा गांधी ने बोला कि नहीं, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी तो होना चाहिए। और आज क्या है हमारे देश में, तो आज आप देखोगे हमारे देश में सभी को वोटिंग राइट है। जब हमें आजादी मिली थी ना, तब जो एज रखा था वो 21 रखा था, ठीक है, आया ना समझ में। अब क्या है, अब वो जो एज है उसको 18 कर दिया और कम कर दिया है, तो अब अडल्ट की डेफिनेशन में अब 18 इयर्स आने लगे। क्लियर? इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक क्या होता है, कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed the topic, सारी चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. एक इंपॉर्टेंट चीज सुनो, देखो हमारा chapter कंप्लीट हो गया है, तो बच्चों पहले तो क्या है, chapter कंप्लीट हो गया, खुशी करो, ठीक है। तो थ्योरी पार्ट पर chapter हमारा कंप्लीट हो गया, बचा क्या है अब हमारा क्वेश्चन आंसर। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम आपको एनसीईआरटी सोल्यूशन बता देंगे कि एनसीईआरटी क्वेश्चंस जो हैं तो उनके आंसर क्या है, ठीक। अब एक चीज और सुन लो, मुस्कुरा लिया तो अब सुनो, क्या क्लास फोर्थ से ट्वेल्थ तक इसी तरह से सारा सिलेबस आप कंप्लीट कर सकते हो Magnet Brains पे। सारे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, घर बैठो आराम से अपना सिलेबस कंप्लीट करो, अपने जूनियर्स को भी बताओ और अपने सीनियर्स को भी बताओ। क्लियर है? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं एनसीईआरटी सोल्यूशन के साथ। I hope you enjoyed the chapter, सारी चीजें समझ में आई है। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.